हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यहाँ पर आज हम लोग बात करने वाले हैं बिहार दरोगा 2017 के ऊपर। यहाँ पर आप सभी लोग जानते हैं इसमें मामला क्या है। यहाँ पर Excise Sub-Inspector और बिहार दरोगा से जितने भी जुड़े हुए मामला है, सभी लंबित मामला 13February को सुनवाई होना है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Bihar Excise Sub-Inspector ऊपर। Bihar excise sub inspector age criteria के ऊपर पीआईएल फाइल किए गए थे हाई कोर्ट में। एकल पीठ में दायर आदेश को चुनौती दी गई थी और उसका सुनवाई जो होगा 13February को होंगे। यदि हम लोग बात करें Excise Sub-Inspector एग्जाम के ऊपर, तो एग्जाम के लिए आपको बहुत लंबा वेट करना होगा कि क्लियर नहीं कि एग्जाम कब तक लिए जाएंगे। यदि सब कुछ सही रहता है तो आयोग चाहे तो मार्च में एग्जाम ले सकती है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मार्च में, पर जहां तक लगता है ये एग्जाम के लिए आपको लंबा वेट करने होंगे। यदि आप प्रीलिम्स एग्जाम देना, देने के लिए वेट करें, इस पर थोड़ा सा लंबा इंतजार करना होगा, शायद चुनाव के बाद भी हो सकते हैं, पर क्लियर नहीं है कि चुनाव के बाद हैं चुनाव के पहले, तो इसमें कुछ भी कहना भी सही नहीं कि एग्जाम अगर प्रीलिम्स कब तक लिए जाएंगे, प्री एग्जाम कब तक होगा, वेट करना होगा। अब हम लोग बात करते हैं एक्साइज सॉरी Sub-Inspector के ऊपर। Sub-Inspector के ऊपर मामला आप सभी लोग जानते हैं, इसमें प्री के ऊपर, मेंस एग्जाम के ऊपर, सबके ऊपर मामला लगे हुए हैं, हाईकोर्ट में दायर है। मेंस के ऊपर यहाँ पर रिजल्ट को भी रद्द कर दिए गए थे। हाईकोर्ट ने एकल पीठ आयोग के आदेश पर दिया था कि दरोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का रिजल्ट नए सिरे से आरक्षण के नियमों को पालन करते हुए निकाले और बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने एकल पीठ में इस आदेश को चुनौती दी थी। चुनौती देते हुए खंडपीठ में अपील दायर की थी कि इसके अलावा Excise Sub-Inspector के पद पर भी आ, आप लोगों को बता ही दिया इसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर हाई कोर्ट की अपील है। अब इसका सुनवाई जो होगा 13February. यहाँ पर जो आयोग के वकील थे जिन्होंने इन मामलों को त्वरित सुनवाई के लिए अनुरोध स्वीकार कर लिया हाई कोर्ट ने, माननीय हाई कोर्ट ने जो अनुरोध किया था आयोग के वकील ने, तो उन्होंने हाई कोर्ट माननीय हाई कोर्ट ने इसे स्वीकार किया, तो इसका जो सुनवाई हुआ 13February को होंगे। अब यहाँ पर गेस करना, यदि कुछ अनुमान लगाना बहुत गलत होगा, इसमें बहुत लंबा मामला है, इसमें कम से कम 50% क्लियर हो जाएगा कि आपका 13February को 50% आपको नेक्स्ट क्या मिलेगा, नेक्स्ट डेट मिलेगा, तो नेक्स्ट कितने लंबा जा सकते हैं ये क्लियर हो जाएंगे 13February को कितना लंबा ये केस जा सकते हैं। आप जहाँ तक लग रहा है वहाँ तक, जहाँ तक है अनुमान कि आपको ज़्यादा लंबा वेट नहीं करना होगा, मुश्किल से मार्च तक, मुश्किल से मार्च तक, पर क्या होता है तो ये एग्जैक्ट करना थोड़ा मुश्किल है। आ, आ, सारा चीज़ डिपेंड है हाई कोर्ट के ऊपर, हाई कोर्ट में क्या सुनवाई होती है और क्या फैसले आते हैं। अब यहाँ पर रिजल्ट के ऊपर जो रद्द कर दी गई है हाई कोर्ट में, अब उसे चुनौती दी गई है आयोग की ओर से, अब उस चुनौती के सुनवाई में क्या निकल कर आता है।
तो अभी वेट करें क्या होता है, आगे हम लोग को पता चलेगा ही। 13February को बाद पता चलेगा, 13February को शाम तक पता चल जाएंगे कि क्या हुआ उस दिन हाई कोर्ट में। और चलिए आज के वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार आप सभी को और बता दूं, Excise Sub-Inspector के एग्जाम के लिए आपको थोड़ा लंबा वेट करना होगा, अभी वेट करना होगा कब तक लिए जाएंगे। आयोग यदि 13 फरवरी को कुछ अच्छा निष्कर्ष निकल जाता है Excise Sub-Inspector के ऊपर, तो शायद हो सकता है कि आयोग आपको एग्जाम बहुत जल्द अनाउंस करके मार्च तक आपका एग्जाम ले ले, पर ये कंफर्म नहीं है कि आपको एग्जाम मार्च तक हो जाएंगे। तो ठीक है, आज के वीडियो में बस था। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।